जो चीज़ थर्ड सर्विस में नहीं हुई वो अभी करवा लेता हूँ। अलाइनमेंट अभी हो रही है, उसके बाद balancing and rotation. Third service में मैं रोटेशन ये सब नहीं करवा पाया, टाइम की थोड़ी शॉर्टेज थी मेरे पास। अभी ये रोटेशन से पहले होगी बैलेंसिंग। जब भी रोटेशन हो बैलेंसिंग ज़रूर करना, भले ही गाड़ी आपकी वाइब्रेट ना कर रही हो, ठीक है। एलॉय कुछ ऐसा दिखाई देता है। चार में से तीन व्हील के अंदर बैलेंसिंग यानी कि वेट एडिशन की ज़रूरत मुझे तो नहीं पड़ी। फोर्थ के अंदर बस पंद्रह बीस ग्राम वेट डला है, तो that's a normal thing after ten thousand kilometres. दस हज़ार किलोमीटर के बाद कोई भी गाड़ी हो नई पुरानी, रोटेशन ज़रूर करा लेना, क्योंकि आगे के जो टायर होते हैं वो जल्दी घिसते हैं, क्योंकि उसके ऊपर इंजन का जो वेट आता है वो आता है, ठीक है। तो पीछे वाले आगे डलवाना है ताकि चारों टायर एक साथ घिसे, ना कि पहले और आगे, ठीक है। तो ये सब हो रहा है। ये सब मैं इसलिए करवा रहा हूँ क्योंकि मेरी अभी एक ट्रिप प्लान हो रही है, उसके लिए मैं तैयारी कर रहा हूँ। एक चीज़ बता देता हूँ, ये बता रहे हैं, इनका कहना है कि अलॉय व्हील के अंदर ये वाले वेट लगते हैं, ठीक है। नॉर्मल जो रिम होती है उनके अंदर ये वाले साइड में एजेस पे, लेकिन अलॉय व्हील्स के अंदर ये, तो ये अपने इसके अलॉय के अंदर डला है। अभी फिटिंग वापस हो गया, सब कुछ डन हो गया, और अभी निकालते हैं गाड़ी बाहर। एक चीज़ और मैं बता दूं, इसके अलाइनमेंट के मुझे लगे थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी और बैलेंसिंग का मुझे पर व्हील पड़ा सेवेंटी रुपीज़ सिर्फ मशीन के ऊपर व्हील को लगाने के लिए, वेट एक्स्ट्रा। टोटल मुझे सिक्स हंड्रेड एंड एटी में अलाइनमेंट, बैलेंसिंग, रोटेशन और इसकी हवा ववा सब चेक कर लिया, तो ये सब सिक्स एटी के अंदर मुझे पड़ा है, ठीक है। तो आप भी अगर कहीं लंबी ट्रिप अगर प्लान कर रहे हो तो ये चीज़ ज़रूर, इस चीज़ का ध्यान रखना कि अगर अलाइनमेंट, बैलेंसिंग ये सब ख़राब हुआ तो जब आप ट्रिप से वापस आओगे ना तो टायर्स के ऊपर इम्पैक्ट आपको ज़रूर दिखाई देगा। नई गाड़ी हो चाहे पुरानी, तैयारी फुल करके चलता हूँ मैं, और आपको भी ये प्रिकॉशंस लेने चाहिए। गाड़ी के अंदर सारी एसेसरीज जिनकी ज़रूरत आपको पड़ सकती है वो सब साथ लेके चलना। उससे पहले कि जो भी चीज़ें तेल पानी वो सब गाड़ी के अंदर एक बार पहले चेक कर लेना।
यस, अभी मेरी ट्रिप प्लान हो रही है और रोड ट्रिप है मेरी अभी मनाली हिमाचल प्रदेश की। वहीं तीनों जा रहे हैं, मैं, मंजीत और अलमाज। पहले भी दो तीन रोड ट्रिप हमने मारी है और अभी आज डेट है nineteen of December, twenty seventh को हमारा डिपार्चर है मनाली के लिए। बस की टिकट हमने बुक करवा दी थी तीनों की, लेकिन अभी अभी कैंसिल मैंने करवाई है क्योंकि गाड़ी से जाने का प्लान बन गया है। बस की इसलिए करवाई थी क्योंकि गाड़ी से ये डाउट था, ये हमें था कि यार वहाँ पे बर्फ़ होगी, फिसलन होगी, गाड़ियाँ स्किड मारेंगी, क्या फ़ायदा गाड़ी को रिस्क में ले जाने का। घर वाले वैसे ही अलाउ नहीं कर रहे थे, बट फिर भी सोचा कि यार नहीं गाड़ी से चलते हैं क्योंकि बस का हम अनश्योर थे, जाएगी नहीं जाएगी, प्रोटेस्ट वगैरह चल रहा है, फिर क्या कुछ होगा। फिर गाड़ी का अपनी एक कन्वीनियंस होती है, जहाँ मर्जी रोक दो, ठीक है। फाइनली अभी गाड़ी से जा रहे हैं, लेकिन जहाँ मुझे दिखेगा कि यार आगे बर्फ़ है, फिसलन है, रिस्की है, मैं गाड़ी लेकर नहीं जाऊँगा। सिर्फ वीडियो के लिए मैं गाड़ी आगे लेकर जाऊँ फिर क्या फ़ायदा, मैं वो सब नहीं करता हूँ, ठीक है। वीडियो कंटेंट के लिए मैं इतना भी नहीं करता हूँ। गाड़ी मुझे लगेगा आगे सेफ नहीं है, गाड़ी मैं वहीं खड़ी कर दूँगा, आगे कैब कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो ऐसा कुछ था, गाड़ी की तैयारी हो गई, अलाइनमेंट बैलेंसिंग रोटेशन सब हो गया, क्योंकि आगे वाले टायर की लगभग मैं कहूँगा कि twenty to twenty five percent life जा चुकी है, क्योंकि दस हज़ार किलोमीटर हो गए। जहाँ मैं रह रहा हूँ टायर लगभग यही चलते हैं चालीस पैंतालीस हज़ार किलोमीटर, तो वन फोर्थ टायर घिस चुके हैं, ठीक है, बीस से पच्चीस परसेंट के बीच। पीछे वाले आगे डलवा दिए, तो ये एक तरीका होता है। और मैं यार हमेशा इस चीज़ को लेकर थोड़ा सा वो होता हूँ ओवर पॉजेसिव, बार बार अगर गड्ढा थोड़ा बहुत लग गया तो अलाइनमेंट करवा दी, मैं थोड़ा सेफ लेके चलता हूँ गाड़ी को, ठीक है। तो एक ट्रिप से पहले मुझे लगा कि आने जाने की यार बारह तेरह सौ किलोमीटर की रनिंग है, तो अलाइनमेंट अगर ख़राब हुई तो कहीं टायर सस्पेंशन को नुकसान ना हो जाए, तो मैंने अलाइनमेंट बैलेंसिंग रोटेशन वो सब करा लिया। रोटेशन उन्होंने कहा कि अगर कराते हो तो बैलेंसिंग ज़रूर कराना। आ, तीन टायर्स में कोई नीड नहीं हुई मुझे वेट की, एक में वेट थोड़ा बहुत ऊपर नीचे था वो लगवा दिया। तो चलते हैं आ, अब आगे नेक्स्ट हाँ नेक्स्ट ट्रिप की वीडियोस मनाली देखेंगे, दो तीन वीडियोस डालूंगा इसके ऊपर नहीं, ठीक है। अब फालतू का कुछ नहीं दिखाऊंगा जो ट्रिप से रिलेटेड है। अगर आपका कोई डाउट है कि मनाली में बर्फ़ वर्फ हो रही है, कि आपको जाना चाहिए इस लास्ट वीक दिसंबर में, तो वो चीज़ें मैं इंक्लूड कर दूंगा, so that you get an idea that you should leave for Manali by your car और not. Okay, then wait for the next videos. Till then thank you.